अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
तो बच्चों, पिछले वीडियो में हमने देखा था कि इकाई, दहाई और सैकड़ा क्या होता है, है ना? आपको याद है?
हाँ।
हाँ ठीक है। सो अब हम इस वीडियो में देखेंगे कि हासिल वाली जमा क्या होती है। इकाई, दहाई, सैकड़ा की मदद से हम हासिल वाली जमा कैसे करते हैं, ठीक है। बताता हूँ। मैंने लिया है 4 इकाई। कितनी इकाई?
4।
हाँ, ये 4 तीलियाँ ली है मैंने, ये 4 तीलियाँ और ये 1 2 3 4 5, ये 4 और 5 मिलाकर कितने हुए, कौन बताएगा?
9।
9 हुए, यानी 9 इकाइयाँ। Very good. अब दूसरी मिसाल लेंगे। अब हमारे पास में एक अदद है 12 और दूसरा अदद है 14। चलो ठीक है, पहले हम क्या करते हैं, 12 कैसे बनता है ये देखेंगे, ठीक है। तो हमने लिया है ये 2 इकाई, ठीक है, 2 इकाई और ये दहाई का एक गट्ठा, यानी कितने हो गए? ये दहाई और ये 2 इकाई, यानी कितने हो गए?
12।
12। कितने हो गए?
12 इकाई।
12 इकाई। अब हम 14 निकालेंगे, ठीक है। 14 के लिए हमको कितने इकाई निकालना पड़ेंगे?
तो हमको 2 काढ़े लेने पड़ेंगे, इकाई 2 इकाई लेने,
दो नहीं, 4 इकाई के लिए नहीं, अलग बनाना है, अलग बनाना, हाँ अलग के लिए हमें 4 इकाई ले।
अलग बनाना है क्या? तो 4 इकाई।
कितने नंबर?
1 दहाई।
हाँ, अब ये 14 हो गए। कितने हो गए?
14।
क्या हम इसको ऐसे बोल सकते हैं क्या ज़की कि ये 14 इकाइयाँ है? बोल सकते हैं ना। 12 इकाई अभी नंबर बोल सकते हैं, क्योंकि 12 इकाई यानी एक दहाई और 2 इकाई, और 14 इकाइयाँ यानी एक दहाई और 4 इकाई, है ना।
बोल सकते इकाई।
अब इनको हम मिलाएंगे। पहले हम क्या करेंगे, पहले हम इकाइयों की जमा, ठीक है। हमारे पास में 4 इकाई है और 2 इकाई है। 4 इकाई में 2 इकाई मिलाएंगे तो कितने होंगे? 5 और ये 1, 6 इकाइयाँ हो गई, है ना।
6 इकाई।
अब हम दहाई के जमा करेंगे। एक दहाई और एक दहाई कितने हो गए?
2 ढाई, हाँ 2 ढाई 26।
2 दहाई हो गए, है ना। 2 दहाई और 6 इकाई यानी कितने हो गए? 26। शाबाश। कितने हो गए नंबर? तो 12 और 14 की हमने जमा कैसे किए, आपको समझ में आ गया?
हाँ।
शाबाश। अब हम एक और अदद लेंगे, ठीक है। अब हमारे पास में एक अदद है, एक अदद है हमारे पास में 26। कितने?
26।
हाँ, ये 16 है। कितने हैं? 16। और एक अदद हमारे पास में है 14। कितने? 14। अब इनकी जमा करेंगे। करो जमा। पहले किसकी जमा करेंगे? पहले इकाइयों की जमा करेंगे। सो हमारे पास में इस तरफ कितनी इकाइयां हैं? 6 इकाइयां है, है ना। थोड़ा जोर से बोलेंगे आप, कितने?
6।
6 इकाइयां है। इस तरफ कितनी इकाइयां हैं?
ये 4 इकाई,
4 इकाई है। 4 इकाइयों को 6 इकाइयों में मिलाते हैं, ठीक है। 1, ये 2, ये 3 और ये 4।
ये 4,
अब गिनो नमरा, ये कितनी इकाइयाँ हो गई? नमरा गिन के बताओ, जोर से गिनो।
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
हाँ हाँ,
7,
8, 9, 10।
10। 10 इकाइयाँ हो गई। 10 इकाई यानी हमने क्या पढ़ा था? दहाई, है ना।
ढाई, एक ढाई,
10 इकाई यानी
1
एक ढाई,
एक दहाई। अब हम ये दहाइयों की जमा करेंगे, है ना। सो एक दहाई और ये एक दहाई, कितने दहाई हो गए?
2 ढाई,
2 दहाई। और हमारे पास में ये कितने हैं? 10 इकाई यानी एक दहाई।
10 इकाई,
सो क्या हम इसका गट्ठा बना सकते हैं, है ना। तो ये एक गट्ठा बन गया और ये हमारे पास में कितने हो गए?
3 ढाई,
3 दहाई, यानी कितने? यानी 3 दहाई यानी 30 बराबर।
यानी 3
तो हमारी 14 और 16 की जमा कितनी हुई? 30। समझ में आ गया? ये क्या है? इकाई का मुकाम, ये
दहाई,
ढाई,
दहाई, ये
सैकड़ा,
सैकड़ा,
सैकड़ा। हाँ, अब हम क्या करेंगे, हमारे पास में इकाई के मुकाम पे 3 है, क्या है? 3 है। हाँ, दहाई के मुकाम पर 1 है और हमारे पास में सैकड़े के मुकाम पे इसका हम एक गट्ठा बनाएंगे सैकड़े का। 10 दहाई बराबर कितने हुए?
सैकड़ा,
एक सैकड़ा, है ना। ये एक सैकड़ा हमने यहाँ पे रख दिया है, ठीक है। समझ में आया? 3 इकाई, एक दहाई और एक सैकड़ा, है ना।
सैकड़ा,
अब हम इसमें जमा करेंगे। अब हमारे पास में एक और दहाई है और 7 इकाई है। कितनी इकाई है?
7,
7 इकाई है। यहाँ पे हम 7 इकाई रख देते हैं। अब जमा करो, कैसे करेंगे? हमको हासिल वाली जमा करनी है, ठीक है। हाँ, ये हमारे पास में 5 इकाइयाँ है और 7 इकाई है, एक दहाई है और एक दहाई है ना। यानी ये ऊपर का अदद कितना है? 15, नीचे का अदद कितना है? 17। और 17 में 15 मिलाएंगे। कैसे मिलाएंगे देखो, देखते हैं। सबसे पहले इकाइयों की जमा करेंगे, है ना। सो 5 इकाई और 7 इकाई कितने होते हैं आप जरा गिन के बताओ। जकी गिनो।
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
हाँ,
8,
8, 9, 10, 11, 12।
12,
12। कितने होते हैं?
12 इकाई, इकाई,
12 इकाई। शाबाश। अब हम क्या करेंगे, 12 इकाई में से हम यहाँ पे 2 इकाई लिखेंगे। कितने लिखेंगे?
2 इकाई,
2 इकाई लिखेंगे। और ये कितने हैं बचे?
ये 10 इकाई बचे।
10। तो ये 10 कहाँ पे जाएगा? दहाई के मुकाम पे, है ना।
ढाई
ये 10 इकाइयाँ यानी एक दहाई, तो ये कहाँ जाएगा? 10 दहाई के मुकाम पे।
के मुकाबले
अब ये कितने दहाइयाँ हो गए?
3
3 दहाइयाँ हो गए, है ना। तो अब तीनों दहाइयों की जमा करो।
30।
30, है ना।
30 दहाई।
तो ये एक दहाई, दो दहाई और इसका एक गट्ठा बनाएंगे तो ये हो गए 3 दहाई।
3।
तो ये कितने अदद हो गए? जमा हमारी कितनी हुई कौन बताएगा? 17 और 15 मिला के कितना हुआ?
17 और 15 मिला के हो गया हमारा एक 32।
यहाँ गिनो ना, देखो 2 और ये 30, 32, कितना हुआ?
32।
32। तो समझ में आया आपके हासिल वाली जमा इकाई दहाई सैकड़ा की मदद से।
हाँ हाँ
सैकड़े का भी हम इस्तेमाल नहीं किया, उसका इस्तेमाल हम अगले वीडियो में करेंगे। फिलहाल हमने इकाई दहाई की मदद से जमा को हल किया। समझ में आया नमरा?
हाँ हाँ।
आपके समझ में आया? वेरी गुड, शाबाश।